हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको पेनिन्सुला ये ट्रेंड टू भुसान मूवी का पार्ट टू एक्स्प्लेंड करने वाला हूँ अगर आपने ट्रेंड टू भुसान ये मूवी देखी नहीं है फिर भी आप इस मूवी को देख सकते क्योंकि इनकी दो स्टोरी लाइन है ये अलग अलग है इनका जो यूनिवर्स है ये ही सेम है ट्रेंड टू भुसान में जो सब हुआ था ये आपको यहाँ पता चल जाता ह ये एग जॉम्बी एपोकलिप्टिक मूवी है और बहुत ही तगडी ठ्रिलर है मूवी का स्टार्टे में कोई स्पॉइलर नहीं देना है तो चले है शुरू कर दें मुवी स्टार्ट होती और में पता चलता है कि कोरिया में जॉंबी का आउटब्रेक हो चुका है वायरस जो लोगो को जॉंबी में कनवर्ट कर रहा था वो फेल चुका है मुवी के फर्स्ट में हमें एक जॉंबी दिखता है इसके बाद नेक सिन में हमें दिखता है कि जॉंग सुन अपने गाड़ी में है ये मिल्टरी में होता है अपनी सिस्टर, अपनी ब्रदर इनला और सिस्टर का चुसान है इन सब को लेकर वो कार में जा रहा होता है ये सब अब शिप्स की तरफ बढ़ रहे है ये अब कोरिया से निकल कर चापान जाने वाले है इनने बचने का यही एक जरिया है एक जगा पर जब कार स्लोडाउन हो जाती है वहाँ इने एक फैमिली दिखती है यहाँ फादर, मदर और उनकी बेटी होती है जॉंग सुट जब फादर को देखता है तो उसकी नेक से प्लड आ रहा होता है यह जॉंगी में कभी भी बदल सकता है तो इसलिए इस फैमिली को हेल्प नहीं करता मदर बोलती है कि सिर्फ मेरे बच्ची को लेकर जाओ पर यह भी रिस्क लेने के लिए वो रेडी नहीं होते अब हमें एक निउस दिखाई जाती है और इसमें हमें सब इन्फॉर्मेशन दी जाती है बुसान की एक फैक्टरी में से ही वाइरस निकला था और उसके बाद बहुत ही फास्ली यह स्प्रेड हो गया है कोरिया में हर जगा पर यह है पर पेलिंसुला में नहीं है जॉंसुक पेलिंसुला में जा रहा था कोरियन गवर्मेंट पूरी तरह से थबा हो चुकी है बुसान का जो इंसिडेन था अब उसे चार साल गुजर चुकी है अब हमें दिखता है कि जॉंसुन अपनी फैमिली के साथ शिप में पहुच चुका है यहाँ पहुचने के बाद वो जापान जाने वाले थे पर उसके सुपिरियर्स उसे बुला लेते उससे कहते है कि अब वो हॉंग कॉंग जाएंगे जापान में भी जो हाला थे यह भी खराब होते जा रहे है जब ही जॉंग सुपिरियर्स को रिपोर्ट कर रहा होता है तब इसकी सिस्टर जाओती है वहाँ एक आदमी इंफेक्टेर है यह हमें दिखाई देता है यह अब जॉंबी में कन्वर्ट होने लग जाता है जॉंग सुख को जब निउस मिलती है तब तक यहाँ पर यह वाइरस स्प्रेड हो चुका होता है बहुत सारे लोग जॉंबे में कन्वर्ट हो चुकी होता है अपनी सिस्टर को बचाने के लिए जाता है पर सिस्टर का जो सन है वो भी इंफेक्टेर हो चुका है उसकी सिस्टर वहाँ से निकलने रही तो वह भी infected हो जाती है जॉंग सुक जल्दी से वहाँ से निकलता है और यह जो जेम बहरी इसे बन कर लेता है जॉंग सुक का ब्रदरीन लॉबी वहा आता है और उससे कहता है कि हमें उन्हें बचाना चाहिए कुछ ना कुछ तो हम कर सकते है जॉंग सुक नहीं मानता क्योंकि सब जो भायरे से पूरी शिप पर फैल सकता है इस इंसिडेंट को अब चार साल गुजर चुके है हमें होंग कॉन दिखाए जाता है और कुछ ग्याएं के गुंडे जॉंग सुक को लिने के लिए आते है जॉंग सुक के साथ उसका प्रदरीन रॉब भी रहता है यह दोनों फिर गैंग के बॉस के पास आते है यह और भी तीन चार लोग होते है गैंग का बॉस फिर इन्हें एक काम देता है वो कहता है तो यह पैनिन सुना फिर से जाना पड़ेगा यह कहते है कि क्या हम पागल है कि हम जॉंबी से मिलने फिर से जाएंगे यह फिर इन्हें समझाता है यह कहता है कि हमारे बहुत सारे पैसे वहाँ है एक ट्रक में इनके 20 मिलिन डॉलर्स है यह और भी इलाबरेट करता है अगर तुम रात में गए तो जॉंबी को कुछ वाले होते हैं, यह जो पैसो का ट्रक है, यह एक ब्रीज पर होता है, जो सब प्लान है, यानि कि कैसी कोस्ट गार्ड को जलावा देकर वहाँ पहुच जाएंगे यह सब, इनको यह बताता है, इसके बाद हमें दिखता है कि जॉंग सुक और उसका ब्रदर इनला इस पर डिसक आगए, तो यह सही तरीके से जी सकते हैं, ब्रदर इनला जॉंग सुक को यह समझा रहाता है, पर यह समझ नहीं रहाता, जॉंग सुक केता है कि क्या तुम पागल हो, वह फिर से जानना चाते हो, ब्रदर इनला केता है कि तुम्हारे लॉजिक तुम नुमारे पास ही रखो अगर तुम इतने सही होते हैं तो मेरी माइफ मेरी बच्चे को तुम बचा ले थे उस दिन तुमने ट्राय भी नहीं किया था ये अपनी बच्ची और वाइफ मरने के लिए चौंग सुक को ही ब्लेम करता है अब हमें दिखता है कि ये सब पेनिसुला जा रहे है कोरिया का कोसगार्ज होता है यहां उतनने के लिए इन्हें परमिशन नहीं देता पर वहाँ कोई भी नहीं होता इन गुंडों के आदमी इन्हें दो सैटलाइट फोन देते थे ये जब सीटी में उतरते हैं तो ब्रीज गिरे हुए है पुरी सीटी तेसनेस हो चुकी है जब इन पर रिखा होता है एक गौर्ड ने हमें भुला दिया है ये सब फिर वहाँ जाने के बाद इनमें से एक एक गाड़ी को स्टार्ट कर ली थी है ये जो आरत है ये पहले टैक्सी ड्राइवर हुआ करती थी इसे कहा से कहा जाना है ये सब मालूम होता है ये फिर ब्रीज पर एक ट्रक चेक करते है और उसमें कुछ भी नहीं होता जो आन सुक सब को गाड़ी में बिठा कर ये ट्रक चेक कर रहा होता है जब अपने नाइट वीजन गॉगल से ये देखते है तो यहाँ एक ग्लास के पीछे बहुत सारे जॉम्बिज होते है एक कुछ भी आवाज ना करे हुए वह आसे जल से निकल जाता है थोड़ा आगे जब वह पोचते है और एक ट्रक उन्हें मिल जाता है जब ये चेक करते है तो इसमें बहुत सारे पैसे पड़े हुए होते है ये सब खुश हो जाते है जॉंग सुक का ब्रदर इन लॉग इस ट्रक का जो ड्राइवर है उसके पास आता है ये मरा बड़ा है ये उसे लगता है इसे वो ड्राइवर सीट से निकालने के लिए जुकता है पर ये एक जॉंबी होता है ये जॉंबी इसे काटने के लिए पगड़ता है पर जॉंग सुक इसे बचा लेता है इसे बचाते वक्ती इस गाड़ी का हॉन बच जाता है रात में जॉंबी कुछ देख नहीं सकते पर इनकी एर्स बहुत ही सेंसिटी होते है अब यह सब इस ट्रक के पास आने लग जाते है जॉंग सुक और उसकी पूरी टीम जल्दी से गाड़ी में बेटते है और वहाँ से निकल जाते है जब यह आगे ड्राइव करे होते है तो अचानक से इन पर फ्लेर गन चल जाती है यह जब फ्लेर गन चलती है तो जॉंबी को अब दिखने लग जाता है बहुत सारे जॉंबी इनके कार की तरफ बढ़ने लग जाते है इनके पास एक ट्रक होती है और एक कार होती है जो कार होती है इसका एक्सिटन हो जाता है सब जॉंबी इन पर अटैक कर लेते है जॉंबी ट्रक से बाहर निकल जाता है और वो देखता है कि सब पर अब जॉंबी अटाक हो चुका है इसके पास एक गन होती है तो सब को इससे मार रहा होता है ये जॉंबी अब इससे मारने वाले होते है तब एक कार आ जाती है इसमें दो छोटी लड़किया होती है का नाम जुनाय है और छोटी सिस्टर का नाम यूजीन है जुनाय कार चलाने में बहुत ही महर होती है सब जॉंबीज को मार मार कर इस सिटी के एक दूसरी तरफ वहा जाती है जॉंबीज से वो पीचा चुड़वाती है पर जहां उन्हें जाना होता है यहां अब बहुत सारे जॉंबीज होते है जो शोटी सिस्टर है इसके पास एक रिमोट कंट्रोल कार होती है जिस पर साउंड भी लगाय हुआ होता है यह फिर अपनी रिमोट कंट्रोल कार निकालती है और जॉंबीज की तरफ भीचती है इस कार का पीचे सब जॉंबीज करने लग जाते है और इ इन्हीं लोगों ने चलाई थी, यह यही परिंसुला में रहते हैं, और सब जगा जाकर वहाँ से सप्लाइज लेकर आते हैं, इस ट्रक में भी सप्लाइज के लिए वहाँ आते हैं, जिस तरह से यूजीन ने सब जॉंबी इसको डिस्टाइक किया था उसकी गाड़ी से, उसी जो ट्रक है, इसको लेकर साजन जहां वो रहते हैं, यहां वो आ जाता है, नेकसी में हमें दिखता है, कि जॉंबी इन दोनों लड़कियों के साथ, वो जहां रहती है, यह आ चुका है, यह दोनों लड़कियां, इनके ग्राइन फादर और इनकी मदर इनके साथ रहती है, यह जो grandfather थे, इन्होंने इन लड़कियों के city में जाकर एक पैटरिस राने के लिए बोला था। इनका जो radio है, यह फिर से वो चलाना चाते हैं। अगर radio फिर से start हो गया, तो उन्हें यहाँ से बचाने के लिए, वो help मंगवा सकते हैं। जब मदर यहाँ थी है, तो जौंग सुक से वो पोच्छती है कि तुम को न हो, यह सब कुछ उन्हें बता देता है। मदर भी बाहर गई थी, और उसने उनके radio के लिए बैटरिल आई है। ग्राणपा का radio स्टार्ट हो जाता है, और उसके जो सुपीरेर होते हैं, इनसे वो कॉंटाक कर लेते हैं। इनके लिए help अप आने वाली है, इन्हें यहाँ से वजाय जाएगा। अब नेकसीन में हमें दिखता है कि साजन उसका जो कैम्प होता है, वहाँ पर वो ट्रक लेकर आता है। यह जो ट्रक है, खाने के सब्प्लाई से भी भरा हुआ होता है। अब इन्हें एक मान के लिए खाने के कोई भी चिनता नहीं होगी। यह आपर खाना डेस्ट्रीबिट करने के लिए जो इन्चाज होता है, यह वो देखता है और खूश हो जाता है। यह जो सब लोग है, यह लोगों कईदी बना कर इन्हें आखाडे में भेशते हैं और वहाँ जॉंबी इनकी पीछे लगा देते हैं। इन्चाज के लिए एक इंटरनेर्मेंट ही होता है। यह वो करते हैं। इन्चाज कर सकता है, हेल्फ भूलवा सकता है। जो इस फोन से कॉल करता है, तो वहाँ से गुंडे के जो लोग होते हैं यह बात करने लग जाते हैं। यह उनसे कहता है, यह मेरे पास सब पैसे हैं। जो डिल जॉंग सुक को उन्होंने दी थी, यानि कि अगर वो पैसे लेकर आ है, तो हाप उन्हें वो दे देगा। यही डिल वो कैपिटन साओ को भी देते हैं। कैपिटन साओ ने अगर वो पैसे उन्हें लोटा दिये, तो उसे 50% मिलने वाले हैं। पर कैपिटन साओ को वहाँ से निकल सकता है, यही बड़ी बात होती है। इसके बात हमें दिखता है कि आखाडे में जॉंग सुक के ब्रदर इन लोग को भेज दिया जाता है। यहाँ जॉंबी इसके बीचे पड़ते हैं, इनसे वो लड़ता है, वो इसके बात वो फिर से अंदर आ जाता है। यह अपने जान बचा कर अब बच चुका होता है। यूजिन बहुत ही स्वीट लड़की होती है। यह सब अब अपना सामान पैक कर रहे होती है। जॉंग सुक फिर मदर के पास आता है, वो कहता है कि मैंने तुम्हे पहले देखा था, तुम रस्ते पर हेल्प मांग रही थी। मदर के दिये कि तुम गेल्टी महसुस मत करो। वहाँ से 51 कार्ज गई थी। वहाँ में से उसमें से कोई भी नहीं रुका था। अब तुम्हे गल्टी महसुस होई रहा होगा, तो मेरी डॉटरस को तुम हेल्प करना। ये सब लोग फिर रात में निकलते हैं। एक जगा पर आने के बाद मदर अपनी डॉटरस से कहती है कि तुम अब यही रुकना। में थोड़ी देर बाद वापस आजाओंगे और सब लोग शिप में चले जाएंगे। अब इनका प्लान हता है कि जौंग सुप और मदर ये दोनों मिल्ट्री के कैमप पर जाएंगे। जो सैटलाइट फोन था ये ट्रक में था। इस ट्रक को ढूंगर वो सैटलाइट फोन और पेसे लेकर आएंगे यानि को कॉंटेक भी कर सके और पेसे देखकर वहाँ से सही से रहे भी सके। अब ये दोनों निकल बढ़ते हैं। कैप्टन साओ अब यहाँ से निकलने वाला है तो बहुत ही खुश है। सब लोग के के अचानक तुम इतने जेनरेस कैसे हो गए। साओ से समझाता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। वहाँ फिर जो फूड का इंचाज होता है वो आ जाता है। साजन और भी इन पर अब प्रेशर बनाता है। इसे बताता है कि यहाँ कुछ ना कुछ तो हो रहा है पर वो अपना मू मिलता है क्योंकि यह कैप्टन साओ के पास है। फूड का इंचाज फिर यहाँ जब आता है तो इस पर वो गन रखते है। इसे बुछते है कि वो फोन का है। यह इन्हें सब कुछ बता देता है। जॉंग सुग को यहाँ पता चल जाता है कि उसका ब्रदर नी लौ है यह अभी भी जिन्दा है। अब अपने ब्रदर नी लौ को बचाने के लिए जॉंग सुग वहाँ से चला जाता है। मदर ने फूड इंचाज वाले पर गन रखी है और वहाँ फिर कैप्टन साओ आता है। कैप्टन साओ से मदर उसकी गन नीचे रखने के लिए बोलती है। फिर से जॉंबिस के साथ इसकी फाइट हो रही होती है। तब जॉंग सुग वहाँ पहुचाता है सब जॉंबिस को मारता है। यह जो सब लोग है साजन और उसके आदमे अब जॉंग सुग के पीछे बढ़ जाते है। जॉंग सुग सब लोग को मार कर अपने ब्रदर नी इसका ब्रदर इनलाओ को एक गोली लग जाती है इसका ब्रदर इनलाओ यही मर जाता है यहाँ में दिखता है क्याप्तन साउ को मदर ने उड़ आया था पर वो अभी भी जिन्दा है जॉंग सुक और मदर अब यहां से जल्दी से निकल पड़ते हैं साजन और इसकी टीम भी इनका पीछा करने लग जाती है इन पर गोलिया चला रही होती है जो दोनों सिस्टर्स थे वो भी गाड़ी में आती है और इनको कवर देती है अब यह सब लोग जॉंबी से बचते हुए पूरे सिटी से घुमते है एक जगा पर पिल्डी में बहुत सारे जॉंबी जोते हैं उस पिल्डी इंको जॉंग सुक फोर देता है यह सारे जॉंबी कैप्टन के कार पर ही पड़ जाते है यहाँ पर captain मर जाता है यह सब अब port पर आ जाते है इनने लेने के लिए ship आने वाली होते है हमने देखा था कि captain साव अभी भी जिन्दा है यह इनका पीछा कर रहा था इनकी कार को यह अपनी कार टाग़ा देता है यह जुनाए को पकड लेता है पर यह गोली उसे नहीं लगती जो ग्रांड मा थे यह मदर को बचा लेते हैं और उनको यह गोली लग जाती है कैप्टन साव जल्दी से ट्रक में बैट जाता है और ट्रक लेकर आगे चला जाता है जो शीप इन्हें लेकर जाने के लिए आई हुई थी इस शीप में वो पहुच जाता है इसने पहुच जाने के बाद सब गुंडे लोग वहाँ थे और इससे वो पैसे वेजरा सब कुछ ले ले थे कैप्टन साव बहुत ही खुश हो जाता है क्योंकि वो अब बच चुका है यह अब भसने लग जाता है तब गुंडों में से एक आदमी इस वर बहुत सारी गुलिया चलाता है और इसे मार देता है कैप्टन साव जब शिप पर बहुत चुका था तो उसने बहुत सारा साउंड क्रेट किया है जो सब जॉंबी इस इरिया में थे वह सब अब शिप में खुश जाते इन कुंडों को यह सब जॉंबी मार देते अपने ग्राणपा को मरतावा दिखकर यह दोनों लड़किया रहने लग जाती है मदर को भी बहुत ही रोना आता है हमें दिखता है कि ग्राणपा ने अपने सुपियरे से कॉंटेक किया था इनने रेनी के लिए एक स्पेशल हिलिकॉप्टर यहां आया हुआ है यह सब लोग अब हिलिकॉप्टर तक नहीं पोच सकते वह बहुत सारे जॉंबी जहा होते है इन जॉंबी इसको डिस्टाइक करने के लिए कोई तो चाहिए होता है मदर जॉंग सुक से कहती है कि तुम मुझसे वादा करो कि मेरी जो लड़किया है इनका तुम अच्छे उसे खयाल रोखोगे वो अब अपने आपको सैक्रिफाइस करने वाली होती है मदर फिर सब जॉंबी जो मारने लग जाती है जब होप्टर रुखता है तो जॉंग सुक और दोनों लड़किया मदर इन लोगों को कवर देती है ये दोनों जॉंग सुक से कह रहे होती है कि प्लीस मदर को बचा लो मदर एक कार में बच जाती है और अपने आपको मारने वाली होती है जौंक सुग अपनी सिस्टर और उसके सन को बचा नहीं पाया था उसका ब्रदरी नौ ने उसे कहा था कि तुमने ट्राय भी नहीं किया था हमेशा से ये बात उसे खाती रहती है उसे लगता है कि उसने जो किया था वो गलत किया था और अब मदर को बचा कर या अपनी मिस्टेक को रिडीम कर सकता है वो फिर हिलिकॉप्टर से बाहर निकलता है बहुत सारी गुलिया जॉंबिस पर चलाता है जब मदर ये साउंड सुनती है तो वो भी अब लड़ने लग जाती है अपने आसपास जो सब जॉंबिस होते इनको मार कर भागते भागते वो अब हिलिकॉप्टर में बहुच जाते है ये सब लोग बच चुके है मदर अपने बेटीव को हग कर ले थी और कहती कि सब ठीक है इनने बचाने के लिए हिलिकॉप्टर में जो औरत आई हुई होती है वो कहती अब तुम सब लोग सेफ हो अब वो जहां जाने वाले है या कोई भी वाइरस विगरा नहीं है अब वो अच्छी तरीके से लाइफ जी पाएंगे जौंग सुक ने भी पास में जो गलती की है उसने वो सुदार लिए अब जो गलती करने वाला था उसने वो नहीं की है वो आखरी दम तक लड़ता रहा है इस मूवी के फर्स पार्ट का हैपी eंडिंग नहीं हुआ था इसे तरह से इस मूवी का भी साड़ी एंडिंग होगा ऐसा हमें लगता है पर इसके बाद एक हैपी एंडिंग मूवी है हमें देखर जाती है अगर आपको एवीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज ऐसी लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेंड़नों फ्रेशन आइकन दबाना भी मत भूलिए हम फेसी मुलेंगे एक नई मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक यू और अब आपने आपका खैल रखे